आज लाइव नंबर ट्वेंटी फाइव है। लाइव नंबर कौन सा है? ट्वेंटी फाइव है। आ, आप सबको पता है कि UP D L Ed diploma in elementary education, हम्म बताएंगे, पहले इसका मान बताइए, एक क्वेश्चन हो जाए क्योंकि ये पढ़ा दिया गया। ट्वेंटी परसेंट का मान अगर निकाला जाए तो कैसे और क्या आएगा बताइए। हम्म डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन, ये डीएलएड का फुल फॉर्म होता है, पहले इसको btc कहा जाता था। ये प्रथम सेमेस्टर है, इसकी मैथमेटिक्स आप पढ़ रहे हैं, इसमें सिर्फ दो तीन चैप्टर बचा है बस, ठीक है। लगभग पूरा कोर्स खत्म हो गया। परीक्षा के पहले यूट्यूब पर अच्छी तरीके से सब पढ़ा दिया जाएगा, टेंशन नहीं लेना। सबसे पहला जवाब दीपेंद्र यादव का आ रहा है, नेहा वर्मा का भी आ गया, मनीष पांडे और सूरज कुमार। बहुत अच्छे। देखिए कोशिश करिए, नाम नहीं बोलेंगे ज़्यादा, जो ट्राई करेगा उसी का कुछ होने वाला है, क्योंकि लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं। हम्म आइए बात करते हैं आगे। तो आज कुछ गले में भी प्रॉब्लम है, आप महसूस कर रहे होंगे साथियों। इसका मान तो मैं आपको बताऊंगा, टॉपिक आज का जो है पहले उसको भी बता देता हूं। एक और बता दीजिए, एक और बता दीजिए, वन अपान फाइव को प्रतिशत में बदलिए। अगर वन अपान फाइव को हम परसेंटेज में चेंज करें तो कितना परसेंटेज आएगा बताइए। इसके आंसर में परसेंटेज का चिन्ह लगेगा, लेकिन इसमें नहीं लगेगा। हाँ, आज का टॉपिक क्या है, आ, इधर साइड में लिख देता हूँ। टॉपिक क्या है भाई, ये सब पहले से लिखा रहना चाहिए था। टॉपिक है आज अध्याय नौ। हाँ, अध्याय नौ में आप पढ़ेंगे सजातीय विजातीय बीजगणितीय व्यंजकों का बोध। कुल मिला के आप ये जान लीजिए कि सजातीय पद, विजातीय पद, यानी लाइक टर्म्स और अनलाइक टर्म्स, ये मुख्य रूप से हम पहले समझेंगे। अनलाइक, यहाँ लाइक और अनलाइक का मतलब कुछ अलग है, जो हिंदी लिखा है उसी से, ठीक है। इसमें सबसे पहला जवाब दिया है जो, उनका नाम है, मैं जरूर बोलूंगा, जो सही तरीके से बताएं उनका नाम नितिन वर्मा है। वैसे तो दीपेंद्र ने बताया, लेकिन इनका गलत है तरीका थोड़ा सा। पूजा मिश्रा जी आपका भी सही है, नैतिक बिमलेश और सुप्रिया त्रिपाठी की गुड इवनिंग।
चलिए तो मैं पहले इसका आंसर बता देता हूँ। प्यारे साथियों, ये सब मैं पढ़ा चुका हूँ, अब तक 24 क्लास हो चुकी है, चैनल पर प्लेलिस्ट में है, जाके देख लीजिए प्यार से। आइए, 20% का मान, इसमें परसेंटेज का चिन्ह लगा है। अगर हमें परसेंटेज का चिन्ह हटाना है तो हमेशा 100 से भाग करते हैं, तो हम इसे ट्वेंटी अपान हंड्रेड करेंगे, बस यही इसका आंसर है। ठीक है, इसे काट पीट दीजिए, जो कटे तो एक बटा पाँच आएगा। इसको ऐसे ही छोड़ देंगे इसी दशा में। ठीक है, इसको परसेंटेज में चेंज करना है तो प्यारे साथी मैंने बताया था परसेंटेज में बदलने के लिए आपको 100 से मल्टीपल करना होता है। ये काट दीजिए, जो आंसर आएगा इसमें परसेंटेज का चिन्ह जरूर लगाना, अगर नहीं लगाएंगे तो वैसे होगा जैसे किसी की शादी की बारात तो जा रही लेकिन दुल्हा नहीं जा रहा है, तो शादी किससे होगी, अधूरा हो जाएगा सिस्टम। इसी तरीके से इसमें परसेंटेज लगाना जरूरी है। जो लोग नहीं लगाते हैं, ट्वेंटी लिख देते हैं, परसेंटेज का चिन्ह नहीं लगाएंगे, उनका उत्तर गलत है। समझ रहे हो ना? प्रीति क्रिएशन। चलिए टॉपिक पे बात करते हैं, सजातीय विजातीय पद क्या होते हैं आखिर, इसमें से कौन कौन इसे जानता है? सजातीय विजातीय पद आप जानते हैं कि नहीं? आ, देखिए सजातीय, मुझे ज्यादा हिंदी तो नहीं आती लेकिन इसमें थोड़ा सा एक निकल रहा है, आप यहाँ समझिए। आजकल जो माहौल है विशेष रूप से उत्तर प्रदेश में, किसी के हम बुराई और बड़ाई नहीं करेंगे, जाति धर्म का बहुत बड़ा है। क्यों है? क्योंकि चुनाव है। आप कहोगे ये बात काहे वहां ले जा रहे हो, ये पढ़ाई वाली बात है, राजनीति काहे कर रहे हो? देखो भैया, राजनीति से ही देश चलता है, कानून बनते हैं, सिस्टम चलता है। राजनीति नहीं करोगे तो महामूर्ख हो, बुरा नहीं मानना, करनी चाहिए, ठीक है। हाँ, तो सजातीय क्यों बता रहा हूँ सुनिए। यहाँ पर जाति धर्म के आधार पर लोग वोट देते हैं, मंदिर मस्जिद के नाम पे वोट देते हैं, बाद में महामारी आती है तो मंदिर के लिए लड़ाई करते हैं, उसके लिए हॉस्पिटल के लिए बेड नहीं मिलता है। ये मूर्खता वाली बात है, क्योंकि अशिक्षा जो है देश में बहुत ज़्यादा है। सरकार चाहती भी है, ऐसा नहीं है कि तुम अशिक्षित बने रहो, रैलियों में भीड़ बढ़ती रहे, वो बात अलग की है, उसको छोड़िए। हाँ, तो सजातीय का मतलब समान जाति, हाँ, जैसे यादव हैं तो वो सब यादव यादव कहते हैं ना, सुने नहीं हो? अगर यादव हैं तो अखिलेश की पार्टी के हैं, हाँ, मुस्लिम है तो अखिलेश की पार्टी के हैं। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, चैनलों पे देखिए, वोट बैंक वाले में, हाँ, जो क्षत्रिय हैं, ब्राह्मण हैं या और भी तरह के लोग हैं, वो बीजेपी वाले पार्टी के हैं। जो लोग दलित समाज से आते हैं वो मायावती जी की पार्टी के हैं, सुना है ना? मतलब ये लोगों की मान्यता है, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसमें नेता चुना जाता है, जीजा और बाप नहीं बनाते हैं, रिलेशन जाति देख के नहीं बनाना चाहिए। इसमें पाँच साल के लिए बनाया जाता है देश के विकास के। ये बात क्यों कर रहे हैं? क्योंकि यहाँ इससे संबंधित है। सजातीय का मतलब समान जाति के, समान जाति के कैसे, आइए बताते हैं। देखिए इधर, इसमें साथियों बीजगणितीय व्यंजकों में समान जाति खोजी जाती है, इंसानों में नहीं। वो कैसे? देखिए जैसे मैंने एक लिखा, समझना यहाँ पर ए, ए में मैंने लिखा तीन एक्स वाई जेड और बी वाला मैंने लिखा तीन, मान लो तेरह लिख दिया और यक्स स्क्वायर वाई जेड। तो आप ये बताइए क्या ये दोनों सजातीय हैं? हम्म, ए और बी सजातीय हैं? अगर हाँ तो बोलिए यस, आप लोग फट से बोलिए वाई, नहीं है तो यन। ये दोनों सजातीय हैं। देखिए इसमें क्या क्या देखा जाता है मुख्य रूप से, हम वो बात बताएंगे आपको। आइए इधर समझिए, मैं देखूंगा कौन बोल रहा है यस। आ, सबसे पहला जवाब जो आया है आ, वो आया है योगेंद्र सिंह का, और क्यूट फिजा खान इन्होंने गलत बताया, योगेंद्र ने सही बताया है। ठीक है, ये दोनों सजातीय नहीं हैं। क्यों नहीं है? देखिए इंसानों वाली जो राजनीति बताई उसमें तो सिर्फ जाति देखा जाता है, हुँ? लेकिन ये मैंने नहीं बताया कि धर्म भी देखा जाता है ना। आप कहोगे ये जाति धर्म की बात काहे बता रहे हो यहाँ पे, क्योंकि ये मुद्दा कुछ ऐसे ही है और इस माहौल में आपको ज़्यादा समझ में आएगा, मैं इसलिए ये मुद्दा उठा रहा हूँ। हाँ? थोड़ा सा रुकिएगा भैया, कहाँ गया वो यार, मिल जा भाई। हम्म, मिल गया, ठीक है। अरे यही तो इसमें क्या क्या देखा जाता है सजातीय पद के लिए भाई, थोड़ा सा रुकिएगा, क्षमा चाहते हैं। नंबर एक, इसमें चेक करते हैं हम लोग, समान चर होना चाहिए, मतलब जो वेरिएबल्स हैं वो इक्वल होना चाहिए, ठीक है। और नंबर दो, इसमें घातें भी समान होना चाहिए। अब राजनीति से आ जाओ दूसरे सिस्टम में, जैसे किसी की शादी ब्याह होती ना आजकल हमारे देश में, शादी जाति के नाम पर की जाती है, पैसा रुपया देख के की जाती है। वो कहाँ मैं पढ़ा था, बेटियां बेही जाती हैं खेतों पर, दौलत पर, धन पर, दहेज पर, लेकिन बेटियां बेही नहीं जाती हैं अपने प्रेमियों के साथ। समझ रहे हैं ना, ये समाज की मान्यता है। तो फिलहाल वो बातें अलग हैं। हाँ, समान चर समान घात, ये मैं शादी से क्यों जोड़ा, क्योंकि देखिए जब शादी वादी भी मान लो होती है तो मुख्यमंत्री की शादी किसी रिक्शा चलाने वाले घर तो होगी नहीं। बताइए कभी ऐसा संभव है? अगर कोई मुख्यमंत्री है, सीएम है, तो उनकी शादी रिक्शा वाले घर नहीं होगी, यानी उनकी पावर भी देखी जाती शादी ब्याह में, एक नॉर्मली थोड़ा इक्वल होनी चाहिए। हम्म, अगर कोई बड़े राज घराने का है तो बहुत कम ही मिलेंगे जो बहुत निम्न जगह पे शादी कर लें, है ना। तो क्या क्या देखा जाता है, जाति भी देखा जाता है और पावर भी देखी जाती है। पावर का मतलब घात, यहाँ पढ़ाई वाला से जोड़ें तो समझ रहे हैं ना। तो समान होना चाहिए, चर और घाते दोनों समान होना चाहिए तो सजातीय है। अगर ये दोनों समान नहीं है तो सजातीय नहीं है। उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे, कभी नहीं भूलेंगे। अगर आपने थोड़ा सा वैलेंटाइन डे से दिल बचा के इधर भी लगाया होगा तो। हम्म, समझ रहे हैं ना, समझ गए? तो इनमें चर तो समान है, चर जानते हैं आप लोग कि नहीं? कितने लोग ऐसे हैं जो चर नहीं जानते? चर का मतलब घास चर नहीं। हम्म, पहले हम लोग छोटे थे तो चर और अचर बोलते थे तो हम लोग वो जानते थे जो जानवर घास चरते हैं वो वो वाला चर नहीं। आइए देखिए यहाँ पे सुनिए, चर को बोलते हैं वेरिएबल। इसको इंग्लिश में लिखें तो इक्वल, इंग्लिश तो कम आती मुझे, वेरिएबल, वेरिएबल मतलब समान चर। हाँ सब सिंगल है, मैं देख रहा हूँ, ठीक है, सब सिंगल है, डबल हो जाओ जल्दी से, हमारी दुआएं हैं। आइए समान चर कैसे, देखिए इसमें भी यक्स है, इसमें भी यक्स है, वाई है, मतलब एक्स वाई जेड है ना, इसमें भी एक्स वाई जेड है। तो पहली स्थिति में तो ये पास हो जा रहा है, लेकिन कह रहा है कि घातें भी समान होनी चाहिए, घातें भी समान होनी चाहिए। तो भैया इनकी घात तो दो है, इनकी एक है, जिसपे याद रखिए जिन पे कुछ नहीं होता उनकी घात एक होती है, जिस पे कुछ नहीं होता उसकी घात एक होती है। जो लोग ये भी नहीं जाते कि जानते हैं कि चर क्या है अचर क्या है, तो वो PVR Study का BASIC_MATH देखें, क्योंकि इसके पीछे जाएंगे तो और बहुत दिक्कत हो जाएगी, इसलिए इसको पढ़ा दिया हूँ। हम्म, ठीक है, ये पढ़ा दिया हूँ बेसिक में, आप वहां से देखिए। आ, मजा आ रही ना थोड़ा बहुत, ठीक है, लेकिन क्लास को भी लाइक करते जाइए, हमें मत लाइक करिएगा अलग बात है, क्लास को लाइक जरूर करिए, मतलब वीडियो को। आइए, तो इसकी घात जो है बराबर नहीं, इसलिए ये सजातीय नहीं है, ये सजातीय नहीं। लेकिन एक चीज और देखिए, इधर बगल में इनके पड़ोस में आ जाइए, यक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और सी वाला है, ये thirteen x square y square, ये दोनों सजातीय हैं या नहीं बताइए, ये सजातीय हैं कि नहीं? मैं बता देता हूं, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, जिन्होंने बताया अच्छा है। आ, ये सजातीय हैं। कुछ लोग कहेंगे का है, आप तो बताए थे, उससे थोड़ा अलग लग रहा है। हाँ आइए, समान चर होना चाहिए, इसमें चर समान है, चर समान है, घातें भी समान है। चर समान का मतलब इसमें एक्स वाई है, इसमें भी एक्स वाई है। कुछ लोगों की नजर में थर्टीन खटक रहा होगा, हाँ थर्टीन खटक रहा होगा। इसको ऐसे जान लो कि आप कहीं शादी करने जा रहे हो तो लोग अक्सर देखते हैं लड़की लड़का सुंदर है, कामयाब है कि नहीं, उसकी मम्मी कितनी काली है, कि पापा कितने खराब हैं, उससे नहीं मतलब होता है, है ना। खराब का मतलब देखने में, वैसे नहीं, समझ रहे हैं ना। तो वैसे इसमें क्या करना है भैया, इनको देखना ये मेन है, इनको देखना है यहाँ पे, ये थर्टीन को नहीं देखना है, समझ गए ना। इससे कोई मतलब नहीं है, इस पे नंबर जो दिया हो कुछ भी हो।
कुछ भी दिया हो उससे मतलब नहीं होता है, आपको सिर्फ चर देखना है और उसकी घात देखना है, दो चीज इक्वल होनी चाहिए बस। तो वो दोनों है तो बात बनी। मजा आ रहा है ना, दिल टूटा है आज ना मेरा, इसलिए मजे से पढ़ा रहे हैं, समझ रहे हो ना। चलो आगे, तो ये हो गया, आप लोगों को समझ में आया ये क्या है, सजातीय पद है। अभी इसमें थोड़ा सा हम और आपको आगे बढ़ाते हैं, आइए इधर देखिए, देखते जाइएगा। अब इस क्लास के बाद ना आपका कोई डाउट नहीं होना चाहिए। मजा आ गई ना आप लोगों को? नहीं नहीं, मजे लेते रहिए, लेकिन जो मैंने पहले स्टार्टिंग में बताया था उसे याद रखिएगा। ये प्यार वार का जो लफड़ा है ना, ये बड़ा खतरनाक होता है। सौ में से नब्बे लोग बर्बाद हो जाते हैं, दस ही लोग बनते हैं। आइए देखिए इधर, हाँ तो अब ये बताइए, तीन, मैं बार बार तीन का लिखता हूँ, एक्स वाई और इधर है नाइन एक्स स्क्वायर वाई और यहाँ है यक्स का स्क्वायर वाई, समझते जाना, और यहाँ है सिर्फ यक्स वाई। ये बताइए इसमें कितने सजातीय पद के जोड़े बनेंगे? हम्म, इसमें कितने सजातीय पद के जोड़े बनेंगे? क्या इसमें लाइक टर्म्स हैं? बोलिए। डेविड जी बिल्कुल कमेंट आपका आ रहा है, सुप्रिया जी बिल्कुल आपका भी कमेंट आ रहा है। आप लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे हैं, तकलीफ इस बात की और ज़्यादा हो रही है। हाँ, वो जो टूटा पहले से है उसकी बात तो अलग है। है इसमें सजातीय पद। अगर नॉर्मली देखें तो इसमें एक्स वाई है, इसमें भी एक्स वाई है, इसमें भी एक्स वाई, इसमें भी एक्स वाई, लेकिन ये सभी सजातीय पद नहीं है क्योंकि इन सब की घातें बराबर नहीं। इसमें यक्स की पावर वन है जिसपे कुछ नहीं होता, वन माना जाता है, वाई की भी वन है। इसमें यक्स की टू है, वाई की वन है, इसमें यक्स की टू है, वाई की वन है, इसमें यक्स और वाई दोनों की वन वन है। तो जिनकी जिनकी घात बराबर है इन लोगों का जुगाड़ सेटलमेंट हो गया। हम्म, तो ये सजातीय पद हो गए thirty two X Y and X and Y, ये क्या हो गए, लाइक टर्म्स। ओके, लेकिन आप इनका रिलेशन इनसे नहीं बना सकते, ये सजातीय पद नहीं होंगे। आप ऐसे नहीं कह सकते हो कि ये दोनों सजातीय हैं, ये सजातीय नहीं है क्योंकि घातें समान होनी चाहिए, चर भी समान होना चाहिए। ऐसे समझ लो <clears throat> इनकी क्या <clears throat> दोनों का धर्म तो एक है लेकिन जाति अलग है। तो शादी ब्याह ये समाज स्वीकार नहीं करता ना, अलग अलग जाति में, धर्म भले एक है। तो वैसे है ये, यहाँ धर्म का मतलब ये चर यानी एक्स वाई और जाति का मतलब घात। इसको इससे इसलिए जोड़ा जा रहा है जिससे आपको समझ में आ जाए, क्योंकि आप जिस समाज में जी रहे हैं वो बातें ज़्यादा समझ में आती हैं, है ना। तो ये क्या है, ये ऐसा सजातीय संभव नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता है, लेकिन इसका रिलेशन इसके साथ हो सकता है क्योंकि ये घातें बराबर है, चर भी समान है, ठीक है। एक दूसरा भी बनेगा नाइन एक्स स्क्वायर वाई और एक्स का स्क्वायर वाई, ये भी क्या है, सजातीय पद है। उम्मीद है कि आप लोग सजातीय विजातीय समझ गए होंगे। तो आगे बढ़ते हैं, <clears throat> ठीक है, आगे चलें, आगे बढ़ें, ठीक है, मिटा दें इसको, ओके। हाँ तो <clears throat> देखिए बहुत से युवाओं के दर्द भी आज आ रहे थे, मैंने कमेंट्स में देखा था, जैसे पंडित जी हैं कह रहे हैं जीने का मन नहीं करता है। भाई जिंदगी ना आप ही को मिली है, किसी दूसरे के भरोसे नहीं मिली। और जो कुछ कपल्स आज जैसे वैलेंटाइन डे है, जिन लोगों का गड़बड़ हो जाता है, जो कुछ लाइफ से रूठ जाते हैं कि मतलब भाई अब तो मैं उसके प्यार में मर जाऊंगा, मर जाऊंगी मैं, मर जाऊंगा ही नहीं मर जाऊंगी भी, ये महामूर्खता है। क्योंकि जिसका देखो ऐसा समझ लो आप, जो आपका है वो कभी जाने वाला है नहीं, हाँ, और जो आपका था ही नहीं उसके लिए गम किस बात की। उसे ये कहना तो आसान है लेकिन इसको समझाना मुश्किल है, है ना। लेकिन ये रियलिटी है कि जो आपका है वो कहीं जाएगा नहीं, और जो आपका था ही नहीं उसके लिए गम किस बात का। <clears throat> समझ गए ना। आइए टॉपिक पे चलते हैं। थोड़ा थोड़ा दिल को संभाल के रखिएगा। हम्म, हाँ, ये सब पागलपन होता है, होता है, हर कोई जानता है, लेकिन करना हर कोई जान चाहता है, मतलब समझ रहे हो। <clears throat> ऐसी बहुत सारी चीजें हैं, बाद में बात होती रहेगी। तो सजातीय भी जाती है, आप लोग समझ गए ना। अच्छा एक बात बताइए, <clears throat> ए वाला जैसे मैंने लिखा एक्स स्क्वायर वाई जेड और नाइन एक्स वाई का स्क्वायर और तीन एक्स वाई जेड, एक मैंने और भी लिख दिया सत्ताईस एक्स स्क्वायर वाई का स्क्वायर जेड। ध्यान देना, सुनते भी जाना। सत्ताईस एक्स का स्क्वायर वाई का स्क्वायर जेड और एक्स का स्क्वायर वाई का स्क्वायर जेड और एक सौ पाँच एक्स का स्क्वायर वाई का स्क्वायर जेड। ये बताइए क्या ये <clears throat> सजातीय हैं कोई इसमें से?
सजातीय हैं कोई? हाँ, ए या बी कौन सा है भाई? देखिए थोड़ा सा पढ़ाने भी दीजिए, नहीं तो ये प्यार मोहब्बत वाला आज क्लास वैलेंटाइन डे को समर्पित हो जाएगा। आज है चौदह फरवरी दो हज़ार बाईस। जो लोग क्लास को बाद में देख रहे हैं वो लोग जान लें, इसलिए इस क्लास में इतनी सारी चर्चाएं हो रही, नहीं तो बाद में गाली नहीं देंगे कि ये पढ़ा रहा है कि मोहब्बत सिखा रहा है। <clears throat> तो ये लोगों की तकलीफें हैं, इसलिए बीच बीच में शामिल कर लेता हूँ। आइए, तो ये क्या है भैया? सजातीय है। बी वाला क्या है? सजातीय है। और आपको बी लिखना है, बी भी नहीं लिखना है। रात बिरात हमेशा मत बोलिए। चलिए, स्नेहा सिंह, फिजा खान, शोभा, सरवन गोस्वामी, ठीक है, ये क्या सजातीय पद है। तो ये टॉपिक हम खत्म करते हैं, सजातीय विजातीय फिलहाल, क्योंकि बहुत ज्यादा झेलाने से कोई मतलब है नहीं। आप लोग समझ गए सभी ना? बताइए, सभी समझ गए? सभी समझ गए ना? हाँ, तो अब हम सजातीय विजातीय तो बता दिए, लेकिन इसके बिना थोड़ा पीछे बताए कुछ हल नहीं निकलने वाला है, बताना पड़ेगा। अगर आप लोग चाहते हैं कि इसके बारे में और चर्चा की जाए तो आप लोग सभी जल्दी से वाई लिख लिख के कमेंट करेंगे। अगर चाहते हैं कि इस टॉपिक को बदल दिया जाए, आगे बढ़े, तो आप यन लिख के कमेंट करें। चलिए जल्दी से। हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो बच्चा आप, मोहब्बत और नौकरी दोनों एक जैसी होती है, लोग रोते रहते हैं लेकिन करते रहते हैं। लेकिन ये थोड़ा गड़बड़ लग रहा मुझे, इसके साथ एक कोई और चीज जोड़ा गया था, चलो जाने दो। हे भगवान, कहाँ से आ गया अभी। आ, आ, लोगों का दिल है कि मैं इस बारे में चर्चा करूं, कुछ लोगों का है, ठीक है कर लूंगा अभी और आगे थोड़ा पीछे चलना पड़ेगा। आइए, ठीक है, जो लोग चाहते हैं इस पे और चर्चा की जाए बिल्कुल करेंगे, थोड़ा रुकिए, सुनिए जरा, सुनिए संभलिए। तो साथियों इसमें हम लोगों को चर और अचर ये भी समझना होगा, क्योंकि इस पे अभी टॉपिक चलेगा। और बीज गणितीय व्यंजक मैं इंग्लिश में भी बताऊंगा, इन्हें अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Algebraic expression. थोड़ा सब्र करिए, ए हट जा भाई। Algebraic expression.
स्पेलिंग पता नहीं सही है कि नहीं, अब मैच करा लीजिएगा। इसे वेरिएबल बोलते हैं, इसे कांस्टेंट बोलते हैं। ओके साथियों, आपने पढ़ा होगा नंबर्स, जिसे अचर बोलते हैं। जैसे वन टू थ्री फोर जितने भी नंबर्स हैं, जितनी भी गिनती आपने देखा होगा, सुना होगा, सीखा होगा, वो सभी क्या हैं? चर पद हैं, कांस्टेंट है। ठीक है, और चर का मतलब क्या है? हाँ, एक चीज ये, इनकी संख्या अनिश्चित होती है, अनलिमिटेड होती है, इनकी कोई लिमिट नहीं होती है, क्योंकि अचर पद बहुत सारे हैं, मतलब इनकी कोई लिमिट नहीं है। जैसे हम बोल रहे हैं कि संख्याएं कितनी हैं, तो भाई संख्या की कोई लिमिट नहीं, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़, अरब, खरब, पता नहीं कहाँ तक। लेकिन जो चर होते हैं वेरिएबल्स, ये A B C D Z तक होते हैं, इनकी संख्या निश्चित होती है, 26 होती है। आप सभी समझ गए ना? सीटेट का फाइनल ऑफिशियल आंसर की और रिजल्ट कब तक आएगा? भैया देखो, अभी पढ़ाई वाली बात चलने दीजिए। ये समझ गए वेरिएबल्स क्या है और कांस्टेंट क्या, आप लोग समझ गए? इनकी इंग्लिश हिंदी इधर लिखा है, क्लियर? अगर आप लोगों को समझ में आया तो थोड़ा सा बताइए। शोभा जी बहुत बहुत धन्यवाद, दिल से धन्यवाद। हाँ तो ये बताओ भाई साहब, जब से मैंने लिख दिया तीन, तो ये क्या है? ये अगर चर पद है तो आप लिखिए वी, वी फॉर वेरिएबल्स. अगर ये अचर है तो आप लिखिए सी, सी फॉर कांस्टेंट। बताइए क्या है? लगभग सबको आ गया, मुझे पता है आप छोटे बच्चे नहीं हैं, इसमें कुछ बच्चे वाले भी हैं, लेकिन फिर भी मेरा फर्ज है पूछना। अरे चाचा इतना आसान तुमको बी और सी लिखने को बोल रहा हूं तो तुम चर और अचार लिख रहे हो। हम्म ठीक है, इसका सी जवाब है कांस्टेंट, यानी अचर हिंदी में। ठीक है, जितनी भी संख्याएं हैं, चाहे 19 हो गया, 128 हो गया या 312 हो गया, कोई भी नंबर है वो क्या है? वेरिएबल्स है, अचर पद है। जितने भी A B C D X Y Z P Q R S मिलेंगे वो सभी वेरिएबल हैं। रुक रुक के बोलना पड़ता है क्योंकि कुछ लोग के दर्द होने लगता है, लगातार बोलता हूँ बड़ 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 बड़। अचार खटाई नहीं बोलो, नहीं गड़बड़ हो जाएगा। तो ये समझ गए। अब अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन क्या होते हैं भैया? ये आपस में मिल जाते हैं ना तो अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन बना देते हैं, समझ रहे हो ना? दो लोग आपस में ये मिलते हैं तो क्या होता है, एक नया प्रोडक्ट बनता है। कैसे, आइए बताते हैं।
आइए बताते हैं कि ये दोनों मिलके तीसरा कैसे बनाते हैं। मतलब हम दो थे, दो से तीन हो गए। आप समझ रहे हो ना? जैसे लोग का शादी ब्याह होता है ना, तो पहले दो रहते हैं, फिर तीन हो जाते हैं, फिर चार हो जाते हैं, बस इससे ज़्यादा नहीं होना। आओ इधर आओ। जैसे एक चर पद ले लिया, मान लेते हैं एक्स, ठीक है, और एक अचर पद ले लिया फोर। क्लियर? इतना ठीक है? तो इन दोनों को आपस में मिला दीजिए, मतलब मल्टीपल कर दीजिए एक प्रकार से, या फिर हाँ ऐसे भी कर सकते हैं। तो ये बना फोर एक्स, इनको जोड़ दीजिए तो ये बना four plus x four x, इनको घटा दीजिए तो ये बना four minus x four x. समझ रहे हो ना? यानी जब दो चर और अचर, मतलब कोई भी चर अचर आपस में मिले तो क्या हुआ, एक नया पद का जन्म हुआ ना। इसको लिखिए थोड़ा सा, इधर मैं इसको सेटलमेंट कर देता हूँ, एक मिनट, यहाँ ये गड़बड़ कर रहा है। लिखिए जल्दी करिए। हो गया, ठीक है। तो साथियों इसमें अभी आपको पढ़ना है एक पदीय व्यंजक, द्विपदीय व्यंजक, तीन पदीय व्यंजक, चार पदीय व्यंजक, ये भी पढ़ना है। तो ये क्या हो गए, ये आपके बीजगणितीय व्यंजक हो गए। क्या हो गए, बीजगणितीय व्यंजक हो गए, अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन हो गए। यानी जब, हाँ कुछ लोग सोच रहे होंगे कि का जब चार आचार मिलेंगे तभी बीजगणितीय व्यंजक होंगे, नहीं, इसमें दो चर मिलकर के भी व्यंजक बना सकते हैं, दो चर मिलकर के भी व्यंजक बना सकते हैं। आपको पता है ना, अब मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा, नहीं तो बहुत ओवर हो रहा है। जैसे यक्स का यक्स में गुणा हुआ तब भी यक्स का स्क्वायर हो गया, अगर यक्स का यक्स में जोड़ा जाएगा तब भी दो यक्स आएगा। अब ये कैसे आ रहा है, इसके लिए आपको BASIC_MATH आना चाहिए, इसके लिए आपको BASIC_MATHS आनी चाहिए, ठीक है। बेसिक PVR study application में उपलब्ध है। तो मिटाएं। हाँ, अब हम बात करते हैं, उसके पहले आप ये बताइए, फोर प्लस एक्स एक पदीय व्यंजक है कि द्विपदीय, बताइए। एक पदीय व्यंजक है कि द्विपदीय व्यंजक है भाई, किस प्रकार का व्यंजक है ये, जरा सोचिए और बताइए।
बात करते हैं, थोड़ा सा रुकना, आ, इसे मैं हिंदी में ही बताऊंगा, इंग्लिश इसकी मुझे आ नहीं रही है। देखिए अभी तक हमने क्या पढ़ा, चर अचर पढ़ लिया, सजातीय विजातीय पद पढ़ लिया, बीजगणितीय व्यंजक पढ़ लिया। अब क्या पढ़ना है, आ, क्या था भाई टॉपिक, क्या था? हाँ, एक पदीय व्यंजक, एक पदीय व्यंजक, हम्म, और द्विपदी व्यंजक और त्रिपदी व्यंजक, ठीक है। एक पदी व्यंजक, इसको एक मिला के लिखेंगे। ये क्लास सप्ताह में तीन दिन होती है, सोमवार, मंगलवार और बुधवार को होती है। पिछले वीक नहीं चली थी, कुछ व्यस्तता थी घर में, इस वजह से, नहीं तो सप्ताह में तीन दिन, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे लाइव होती है। अगले तीन दिन रिवीजन होता है, ठीक है साथियों। वो अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन जिसमें सिर्फ एक ही पद हो, एक ही और दो पद आप कैसे अलग अलग करोगे? देखिए सुनिए, जैसे मैंने नंबर ले लिया, वो सॉरी दो पद ले लिए, मान लेते हैं दो ले लिया और पी ले लिया, चलो तो ये दोनों अलग अलग है ना, एक चर है एक अचर है, है ना। तो ये अगर इनके बीच में प्लस या माइनस का चिन्ह लगा है, याद रखना, अगर प्लस या माइनस का चिन्ह लगा है तब ये द्विपदीय व्यंजक बन जाएंगे। अभी ये एक पदीय है, क्या है ये, एक पदीय व्यंजक है ना, ये ये एक पदीय व्यंजक है, लेकिन अगर इसमें बीच में प्लस या माइनस लगा होगा, ये जैसे, ये क्या हो गया, द्विपदीय व्यंजक हो गया। अगर माइनस लगा तब भी क्या है, द्विपदीय व्यंजक है। लेकिन ये कहीं कहीं गलत होता है। कैसे? ये तभी सही होता है जब ये दोनों पद आपस में क्या हो, अलग अलग कैटेगरी के हो, यानी एक चर हो तो एक अचर हो, समझ रहे हो ना। अगर ये सेम हो जाएंगे तब फिर ऐसी स्थिति में गलत हो जाएगा। जैसे देखिए ये टू, ये क्या था, कांस्टेंट था, ये वेरिएबल था। अगर एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे देखो, मान लेते हैं कि ये भी पी है और ये भी पी है, तो भैया हो चाचा हो, अगर पी में पी जोड़ेंगे तो ये टू पी बन जाएगा, ये एक ही पद है, ये टू पी एक ही पद माना जाएगा, ये पी इंटू पी, याद रखिएगा। अगर ये दोनों का आपस में गुणा भी करेंगे तब भी पी का स्क्वायर आएगा, ये भी एक ही पद है। इसमें थोड़ा समझने वाली चीज है, ठीक है। आंचल कुशवाहा समझ में आ रहा है?
आया समझ में कुछ? ठीक है, तो इतना सबको समझ में आया। यानी जो दो पद दिए गए इसमें थोड़ा दिमाग लगेगा, थोड़ा दिल और दिमाग दोनों लगेगा, मैंने इसलिए पहले बता दिया। थोड़ा अगर दिल और दिमाग बचा के रखें तो इसमें लगाइए। जैसे दो है ना ये दो पद, हाँ आगे देखिए, जैसे मान लेते हैं एक्स और वाई है, तो ये क्या एक पदीय है, लेकिन अगर एक्स प्लस वाई हो गया तो ये द्विपदीय है, एक्स माइनस वाई है तब भी द्विपदीय है। कहने का मतलब ये है कि अगर बीच में प्लस या माइनस का चिन्ह लगा है तो वो दो पदीय है, लेकिन इसमें कंडीशन ये है कि वो दोनों पद अलग-अलग कैटेगरी के होने चाहिए, सजातीय नहीं होना चाहिए एक प्रकार से, जी कि वो आपस में जुड़ घट ना सके, क्योंकि सजातीय पद ही आपस में जुड़ जाते हैं या घट जाते हैं, और जब वो जुड़ घट जाते हैं तो वो एक बन जाते हैं, समझ रहे हो ना, यानी दो मिलके एक हो जाते हैं, समझ रहे हो ना। हम्म, काका लोग भी हैं क्लास में, चलिए अच्छी बात है। आ, तो ये हो गया, आप लोग समझ गए, ठीक है। सजातीय पद आप लोग समझ गए, विजातीय पद भी समझ गए कि नहीं? तो हाँ, हम लोग पढ़ रहे थे अभी एक पदीय और द्विपदीय व्यंजक, एक पदीय और द्विपदीय व्यंजक। देखिए अगर बीच में कोई ऐसा साइन लगा है, कोई ऐसा चिन्ह लगा है जिनको आगे हल नहीं किया जा सकता है, तो ऐसी स्थिति में वो मतलब एक से अधिक पद कहलाएगा। जैसे देखिए आप लोग बताइए, जैसे तीन एक्स का स्क्वायर है प्लस एक्स है और प्लस एक्स का स्क्वायर है, ये कितना पद का व्यंजक है बताइए? एक पद का है तो वन लिख दीजिए, द्विपदीय है तो दो, तीन पदीय है तो तीन, चार पदीय है तो चार। कितना पदीय है भैया बताओ? सुप्रिया, ठीक है सुप्रिया, बहुत अच्छे, very good. Anupam Maurya, very good. Pandey ji आपको पढ़ना नहीं है, आपसे निवेदन है कि आप कुछ और करिए, क्योंकि मैं देख रहा हूँ आप आंसर कभी नहीं देते हो, सिर्फ दूसरी बातें कर रहे हो जो क्लास से संबंधित नहीं है। अभी तक तुम्हें अपने फ्यूचर पे डर लग रहा था, तुम दूसरे बारे में इंक्वायरी कर रहे हो। कहाँ से आए हो भाई? सिंगर निरंजन, ठीक है। जो लोग कह रहे हैं कि ये तीन पदीय व्यंजक है वो गलत है, ये द्विपदीय व्यंजक है। देखो अक्सर लोग तीन पदीय बता रहे हैं, कुछ लोग एक पदीय बता रहे हैं, इसमें कुछ छह खिलाड़ी हैं जो सही बता रहे हैं। ये द्विपदीय है चाचा, ना तो एक पदीय है ना द्विपदीय, ओ सॉरी, ना तो एक पदीय है ना तीन पदीय है, ये द्विपदीय व्यंजक है। कैसे? ये दोनों आपस में क्या है? सजातीय हैं। मैंने कहा था कि दो मिलके एक बन जाएंगे अगर सजातीय है। हा?
तो ये मिलके तीन नहीं बनेंगे, ये वो नहीं है जो तुम सोच रहे हो। तो ये दोनों जुड़ जाएंगे आपस में, तो इनमें जोड़ने वाला नियम तो अभी मैं बताया नहीं, अभी बता दूंगा। फिलहाल इनमें जो इनके गुणांक होते हैं, इस पे होता वन, अभी चर्चा करूंगा, पूरा क्लास देखना तो डिटेल में। ये जुड़ जाएंगे तो ये फोर एक्स का स्क्वायर और प्लस यक्स हो जाएगा, ये फाइनल होगा। समझ में आया ना, ये इसका फाइनल होगा। अब इसमें हम देखेंगे कितने पद हैं, दो पद हैं। इधर देखिए, ये भी एक पदीय में भी बदल सकता है। कैसे? अगर इस पे भी x का स्क्वायर होता तो ये एक पदीय बन जाता। कैसे बन जाता? क्योंकि इसका गुणांक वन है, इसका भी वन है, इसका थ्री है, तो ये हो जाता फाइनल में फाइव एक्स का स्क्वायर। अच्छा एक बात बताइए, बात बताओ तुम इधर आओ, ये जो आया कितने लोग को समझ में आया? बोलिए यस। जिनको नहीं समझ में आया नो, जिनको आया वाई, जिनको नहीं आया यन लिख के कमेंट करें, मैं देखता हूँ कितना दिल और दिमाग आप बचाए हो आज वैलेंटाइन डे से, इधर के लिए कितना बचा के रखे हो। कुछ लोगों का तो खत्म हो गया उसी में, मेरा भी कुछ कुछ खत्म हुआ, कुछ बचा के लिए हूँ आपके लिए। जिनको समझ में आया वाई, जिनको नहीं आया यन। आ, इसमें प्रीति को आया, अनुपम को भी आ गया, बिमलेश को नहीं आया, स्नेहा, रेखा, लगभग लोग को आ गया है। कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको नहीं आया। अच्छा ठीक है, तो जिनको नहीं आया है ना, वो PVR study application download करें प्ले स्टोर से, पहले BASIC_MATH पढ़ें, जीरो लेवल, तब आएगा। चलिए, इसमें एक कंडीशन और भी हो सकती है, ये तीन पदीय व्यंजक भी हो सकता है। देखिए कई कंडीशन होती है, अलग अलग स्थितियां मैं समझा रहा हूं, अगर आप एक में समझ जाओगे ना तो कभी नहीं भूलने वाला। हाँ, उसके पहले एक चीज और बता दें, सुन लीजिए, मैंने एक और बात बताना था, चर्चा नहीं किया। गुणांक, जिसे इंग्लिश में कोफिशिएंट बोलते हैं। कोफिशिएंट क्या होता है? अरे वही जो बगल में लटका रहता है छुटका सा। यहाँ देखिए, जैसे 9 और जेड का स्क्वायर लिखा, तो इसमें जो जेड के साथ में लगा हुआ दूसरा पद है वही क्या है, गुणांक है। अगर हम बोलें कि जेड स्क्वायर का गुणांक क्या है तो 9 है। ठीक है, गुणांक समझ लीजिए क्या है, अभी वहां काम लग रहा है। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा 121 यक्स का पावर 5, तो ये बताइए कि यहाँ पर यक्स का पावर 5 का कोफिशिएंट क्या है, बोलिए गुणांक क्या है x का पावर 5 का?
तो ये बारह है, मैंने एक सौ इक्कीस बोला था, लिखा बारह था, तो ये बारह है, ठीक है। अगर मैं घातांक की बात करूं तो घात कितनी है, तो घात कितना भैया पांच है, कितना बाबू पांच है। समझ गए ना सभी? हम्म, समझ गए ना रज्जा? चलो आगे बढ़े, ठीक है। इतना क्लियर, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, ठीक है। लिख लीजिए इतना, पहले नोट करिए, नोट करिए, जल्दी करिए, लिख लिए? चलो ठीक है। तो हाँ, अब हम बात गुणांक वाली पूरा कर दिए। अब सुनिए, आप कोएफिशिएंट जान गए ना, जान गए ना, गुणांक घातांक जान गए। तो इसमें ये तीन पदीय भी हो सकता है। कब? अगर इसकी घात अलग अलग हो जाए, जैसे इसका वन हो गया, इसका थ्री हो गया, इसका टू हो गया। अब ये कितने पदीय व्यंजक हो गया? अब ये तीन पदीय व्यंजक हो गया, क्योंकि ये अब आपस में जुड़ के एक नहीं बन पाएंगे, नहीं, इनकी औकात अलग अलग हो गई है, इनकी घात अलग अलग हो गई। अब ये जुड़ करके पांच यक्स का घात तीन या दो या एक नहीं बना पाएंगे, समझ गए ना। एक पदीय, द्विपदीय, तीन पदीय और बहुपदीय, जो तीन से ज्यादा होता है, दो या उससे अधिक पद हो तो सामान्यतः वो बहुपद कहलाता है, समझ रहे हैं ना। दो या उससे अधिक पद अगर होते हैं तो क्या कहलाता है, बहुपद कहलाता है। वैसे इसमें तीन पद होता, त्रिपदीय भी बोल दिया जाता है, ठीक है, समझ गए ना। हाँ, तो ये बहुपद भी कहे जा सकते हैं, ऐसा नहीं है। बहुपद को इंग्लिश में पॉलिनोमियल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पॉलिनोमियल बोलते हैं। सबको क्लियर हो रहा है ना? आगे बढ़ा जाए कहानी लेकर के, ठीक है। तो आप लोग ये सारी चीजें समझ गए। अब ये बताओ भैया, राजा बाबू इधर आओ, बताओ, चलो देखो, आ, ये बताइए कि तीन धन यक्स का घात पांच, एम चच्चा एक ठी और लटका है छोटके, ये कितना पदीय व्यंजक है? आरती मौर्य, सिंगर निरंजन यादव और धर्मवीर कुमार, बताइए ये कितने पदीय व्यंजक है, जरा सोचिए और बताइए। सबसे पहला जवाब आया सुप्रिया का, रेखा, आरती, अफनेहा, राधा और अनुपम, प्रीति, फिजा, देवेंद्र और धर्मवीर।
ए भाई थोड़ा पहले बताया करो ना। हम्म, इसका सही जवाब है द्विपदीय व्यंजक। कितना है? द्विपदीय व्यंजक। दर्द दिलों के कम हो जाते, मैं और तुम अगर हम हो जाते। मतलब समझ रहे हो, मैं और तुम मिलकर के हम मतलब एक। तो ये क्या है? ये दोनों मिलके एक हो जाते हैं। कैसे? ये दोनों एक ही कैटेगरी के हैं, दोनों अचर अचर पद हैं, जुड़ जाते हैं आपस में। तो ये पांच हो जाता है, तो फाइव प्लस ये यक्स का पावर फाइव, तो ये दो ये पद तो बच रहा है। ये कितना पद हो गया? दो ही पद तो बच रहा है। देखिए जो जुड़ता घटता है उसको जोड़ घटा लेते हैं, तब देखते हैं कितना पदीय है, पहले नहीं। समझ रहे हो ना? जैसे आप थैली में पैसा रखे हो कुछ चिल्लर इतना सारा, अब सीना फुलाए घूम रहे हो, मैं बड़ा धनवान हूँ। हाँ, तुम पहले गिनो तो कितना रुपया है वो, हो सकता है वो दस ही रुपया हो एक एक का। तो, तो वैसे क्या है यहाँ पे, अगर ये उलझा हुआ है विस्तृत, तो आप इसे अनुमान नहीं लगा सकते हो कितना पदीय है। उसे जोड़िए घटाइए गुणा भाग करिए। हम्म, फाइनल अगर आ जाए कि हाँ अब इसके आगे कुछ करना संभव नहीं है, तब आप कह सकते हैं कि हाँ ये सजातीय, ओ सॉरी, एक पदीय व्यंजक है या द्विपदीय है या तीन पदीय है। जैसे अगर ये फाइव प्लस यक्स का पावर फाइव आ गया, अब इसमें कुछ भी नहीं किया जा सकता, ना इसे जोड़ा जा सकता है, ना घटाया जा सकता है, ना गुणा भाग किया जा सकता है। समझ रहे हैं ना? लेकिन ऐसी कंडीशन में आप नहीं डिसाइड कर सकते हो कि एक पदीय है, द्विपदीय है या तीन पदीय है। जो भी क्लास को दिल से देखा होगा पूरा, एक एक पॉइंट ना उसके दिमाग में घुस गया होगा। सुबह चाहे हथौड़ी लेके ठोकोगे तो बाहर नहीं निकलने वाला। लेकिन जो नहीं देखा होगा ना, उसके बारे में कुछ नहीं कहेंगे। देखिए पढ़ा कई तरह से जाता है। कुछ लोग डर और शर्म लाज के मारे पढ़ते हैं, नहीं पढ़ेंगे तो मम्मी डांटेंगी, पापा डांटेंगे, हाँ फेल हो जाएंगे तो फलाना कहेगा अरे यार फलानी लड़की अब फेल हुई। हाँ, कुछ लोग के अंदर में एक जुनून होता है, एक जोश होता है, एक उत्साह होती है कुछ करने के लिए, कुछ कर दिखाने के लिए। किसके लिए? किसको दिखाएंगे? अपने आप को, अपनी अंतरात्मा को, अपने माँ बाप को। कुछ लोग अपनी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के लिए पढ़ते हैं कि भाई जुगाड़ बन जाएगा, अगर आगे कुछ हो जाएगा, कामयाब हो जाएंगे। ठीक है, इन दोनों का ठीक है। लेकिन जो लोग लाज और शर्म के मारा पढ़ते हैं वो सही नहीं है। तो आपको क्या करना चाहिए? बिल्कुल दिल लगा के पढ़ना चाहिए कि हाँ, शिक्षा का उद्देश्य सिर्फ नौकरी पाना नहीं होता है। नहीं तो जो लोग आईएएस की परीक्षा देते हैं ना, डीएमएसपी बनते हैं ना, वो उसका कहीं यूज नहीं करते हैं। आप इंटरमीडिएट में इतने बड़े बड़े सवाल पढ़ते हैं, कैलकुलेशन वगैरह, उसका लाइफ में कहीं प्रयोग नहीं होता दोबारा।
कक्षा पाँच के बच्चों को पढ़ाने के लिए प्राइमरी में लोग ढेर सारी डिग्रियां लेके जाते हैं, लेकिन कक्षा पाँच के बच्चे को वही छोटा छोटा जोड़ घटाना गुणा भाग सवाल पढ़ाना है, वो जो बड़ी बड़ी डिग्री लिया उसका कहीं प्रयोग नहीं होना है। लेकिन इससे आपका दिमाग जो है ना वो मथा जाता है पढ़ते टाइम में कि हाँ खुल जाती बुद्धि कि हाँ कैसे कैसे किस सिचुएशन में निपटा जाता है, बस इसीलिए पढ़ते हैं। आजकल लोग तो सिर्फ नौकरी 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 नहीं तो छोकरी नहीं, छोकरी नहीं तो जिंदगी ही नहीं। अरे भाई छोकरा भी उसी में है, समझ रहे हो? तो सिर्फ नौकरी ही नहीं उद्देश्य होता है, मैथ पढ़ना है या कुछ भी विषय पढ़ना है, पढ़ने का मतलब कुछ और भी होना चाहिए। आइए इधर, क्या बता रहे थे हम, भूल ही गए। एक पदीय, द्विपदीय और तीन पदीय व्यंजक ना। तो ये बताइए माइनस नाइन वाई का पावर थ्री और प्लस ये वाई का पावर थ्री और प्लस वन, ये कितना पदीय व्यंजक है? जवाब दीजिए, ये कितना पदीय व्यंजक है? एक पदीय है, द्विपदीय है या तीन पदीय है? जल्दी करिए, फटाफट बताइए। बस ये लास्ट है, आज के बाद अब मैं इसमें नहीं पढ़ाऊंगा, हाँ अगली क्लास में होगा क्योंकि बहुत लेट हो रहा है। सबसे पहला जवाब दिया है जो, उनका नाम है इसमें सुप्रिया, और क्यूट वाली फिजा खान का भी आया है, इन्होंने भी बताया है। अंजलि वर्मा, इनका भी आया है। और तीन ही लोग का बोलेंगे क्योंकि ये लोग नंबर एक पे हैं, बाकी सब लोग फिसड्डी हैं। साथियों ये टॉपिक तो हम बंद करेंगे, इस टॉपिक पे अभी अगली क्लास में फिर चर्चा करेंगे क्योंकि इसमें अभी गागर में सागर है और पढ़ाना पड़ेगा। छोटे छोटे जो हमने सवाल बताए हैं आप उनका जवाब दीजिए। ये बताइए, एक छोटका सा सवाल है कि अगर मैंने पूछा कि one two three four five, ए रुक जा चल भाई एक मिनट, इनका एलसीएम क्या होगा? इसमें रच्ची भी दिमाग नहीं लगाना है, सिर्फ एक जुगाड़ लगाना है जो मैं बताया हूं। बताइए। रेखा आपने पहले बोला है, चलिए ठीक है, जो भी पहले बोला है अच्छी बात है। जिसका कमेंट हमें पहले दिखता है उसका नाम हम यहाँ बोलते हैं। अनुपम ने सबसे पहले बताया है और फिजा खान तो अभी दांता निकाल रही है, मंजन भी नहीं करी आज लग रहा है। हम देख नहीं रहे सर, माना नहीं, कमेंट में देख रहे। मनीष दूसरे नंबर पर हैं और दीपेंद्र ठीक है। इसमें ये चीज देखना था कि ये सभी क्या है। आप कहोगे टॉपिक पे काहे आ गए, रिवीजन है ये, वो टॉपिक मैं आज के लिए बंद कर दिया, ये रिवीजन है।
इसमें सभी संख्याएं आपस में अभाज्य हैं। क्या है? अभाज्य हैं आपस में। तो अगर सारी संख्याएं अभाज्य हैं तो उनका एलसीएम हमेशा उनका गुणनफल होता है, याद रखना। अगर जितनी संख्याओं का एलसीएम निकालना है वो सारी अभाज्य संख्याएं हैं तो उनका एलसीएम सदैव उनका गुणनफल होता है, ठीक है, इस बात को याद रखना। जैसे मैंने दो नंबर और भी दे दिए, मान लो सात और तेरह, अगर मैं इनका एलसीएम बोलूं तो इनका एलसीएम इन दोनों का मल्टीपल करने पर आएगा तेरह सत्ते इक्यानवे। समझ में आया ना? हाँ आया समझ में? सरिता देवी आ रहा समझ में? सूरज, आप सभी साथी क्लास को लाइक भी करिए भाई, ऐसे मजा नहीं आ रही, बिल्कुल नहीं मजा आ रही। नहीं, अगर आप लोग लाइक करें, बच्चे सौ के ऊपर रहे ना, तो मैं दो दो घंटे पढ़ा दूं, पेपर के पहले पांच बार खत्म हो जाए। लेकिन आप लोग शर्माते हैं, बच्चों को जोड़ते ही नहीं है। मैंने बताया कि यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री पढ़ाते हैं, सप्ताह में तीन दिन, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे। स्नेहा जी बिल्कुल कमेंट आपका देखते हैं, बिल्कुल देखते हैं, लेकिन कमेंट आंसर दीजिए तब देखें। हमने देखा था आपने कहा था कि सर जी शादी कर लीजिए, हाँ अब आप पुराने स्टूडेंट हैं, इसका मतलब बेइज्जती करेंगे, हाँ बताइए। कहते हैं कि कमेंट नहीं देख रहे हैं, हम देखते हैं सबकी हरकत, बोलते नहीं। हाँ शादी भी कर लिया जाएगा, लेकिन शादी हो जाएगी तो रात वाली क्लास कैसे चलेगी फिर, आप लोग कैसे पढ़ोगे ये बताओ, फिर जिम्मेदारियां बढ़ जाती ढेर सारी ना, समझ रहे हो ना। शादी के पहले तो सुकून से चल ही नहीं रहा है, शादी के बाद क्या हो। चलिए फिलहाल वो सब बात बाद में होगी। तो किसी को क्लास के बारे में कुछ कहना है तो बताइए, किसी को क्लास के बारे में कुछ कहना है तो बताइए, नहीं तो बंद किया जाए। चलते हैं फिर, ज़्यादा बिना मतलब की फालतू बातें करते हुए बंद कर देते हैं पहले ही। ठीक है स्नेहा जी, बिल्कुल कमेंट आ रहा है आपका। ये काटने दौड़ रहा है, ठंडा ठंडा भर के रखा है। तो सभी साथी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और कोई प्रकार की इंक्वायरी है नीचे नंबर चल रहा है उस पर कांटेक्ट करें। सप्ताह में तीन दिन मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे ये फ्री लाइव होती है नई क्लास, अगले तीन दिन रिवीजन होता है। नीचे दिए गए नंबर पे आप संपर्क करके PVR study app से पूरा कोर्स एक साथ भी ले सकते हैं, जिसमें आप सातों दिन पढ़ सकते हैं, हर दिन। ठीक है, तो अगर आप चाहते हैं तो एक बार संपर्क करें। धन्यवाद, आज के लिए इतना ही। आपको दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। और चलते चलते एक बार फिर से आज ही के दिन चौदह फरवरी सन 2019 को जम्मू कश्मीर के पुलवामा में हुए आतंकी हमले में शहीद सभी जवानों को भावभीनी श्रद्धांजलि।